Hello guys, this is Sagar, welcome back to my YouTube channel Travel World One. और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि UAE का tourist Visa आपको कहाँ से लेना है। तो रिसेंटली मैं UAE गया और मैंने single entry 30 days tourist visa के लिए अप्लाई किया था। मैं जिस organisation से अप्लाई किया था मैं उनका नंबर, WhatsApp का नंबर डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, आप वहाँ से जाकर उनको कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। एंड प्राइस होगी somewhere around 7,900 to 8,300 to 8,500 to 10,000। It depends, variable fees है क्योंकि AED which is United Arab Emirates dirhams and INR की करेंसी फ्लक्चुएट होते रहती है, ऊपर नीचे होते रहती है, इसलिए मैं आपको यह श्योर नहीं कर सकता कि उस समय का प्राइस क्या होगा जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे उस समय का प्राइस क्या होगा। तो मैंने ही उन organisation के थ्रू अपना UAE का वीज़ा लिया और आप उनको WhatsApp में डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको जो डिटेल्स शेयर करनी होगी वो होगी अपने पासपोर्ट की फर्स्ट एंड लास्ट पेज, जो आपकी पासपोर्ट की जिसमें आपका photo and address and details डले हुए हैं, ठीक है। फर्स्ट एंड लास्ट पेज की आपको photo in you know PDF में भी आप शेयर कर सकते हो या फिर इमेज भी डायरेक्टली शेयर कर सकते हो WhatsApp पे। एंड एक और चीज़, हाँ, आपकी पासपोर्ट साइज फोटो एंड थोड़ी सी क्लियर रखिएगा पासपोर्ट साइज फोटो, क्योंकि वो क्लियर फोटोज मांगते हैं। तो एक passport size photo and passport का फर्स्ट एंड लास्ट पेज का फोटो। एक चीज़ जो मुझे बहुत अच्छी लगी इन organisation के थ्रू जब मैं गया कि इन्होंने मुझे फ्लाइट के टिकट्स नहीं मांगी, ना ही गेटिंग इन टू Dubai या फिर गोइंग आउट ऑफ Dubai, मुझे कोई भी फ्लाइट टिकट नहीं मांगी। और आप भी जब इनके पास जाएंगे आप पहले फ्लाइट टिकट बुक मत कराइएगा, पहले आप वीज़ा ले लीजिएगा, जो 30 डेज का tourist Visa है सिंगल एंट्री वाला, वो वीज़ा आप ले लीजिएगा। उसके बाद वीज़ा मिलने के बाद आप अपनी फ्लाइट बुक कराइएगा। इससे ये बहुत रिस्क फ्री प्रोसेस है मैं बोलूँगा, एंड इससे आपको you know आपको कोई प्रीमियम, प्रीमियम टिकट नहीं खरीदना पड़ता जो रिफंडेबल हो। तो इससे आप 100% श्योर हो जाएंगे कि वीज़ा मिलने के बाद आप 100% श्योर हो जाएंगे कि you know tickets book करा सकते हैं एंड ट्रिप प्लान कर सकते हैं। तो अ, अ, दो से तीन चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ इस organisation के थ्रू जब मैं गया तो उन्होंने मुझे पहले ही बता दिया था कि अगर, अ, अगर आपका जो नाम है और आपका सरनेम है वो सिंह है, या फिर आप पंजाबी हो, हरियाणा से हो, या फिर you know Punjab से हो, तो आपके वीज़ा की प्रोसेसिंग में थोड़ा टाइम लग सकता है, ठीक है। या फिर आप उत्तर प्रदेश के कुछ रीजन से हो और आपका सरनेम सिंह है, तो मोस्टली अगर आप पंजाबी हो तो आपके वीज़ा प्रोसेसिंग में थोड़ा टाइम लग सकता है, लेकिन जो इनका अप्रूवल रेट है वो 100% है।
एंड एक और चीज़, हाँ, पब्लिक हॉलीडेज और weekends that is Saturday and Sunday पे आ, ये आ, मतलब वीज़ा प्रोसेसिंग, अगर आपने वीज़ा अप्लाई किया है एंड फॉर एग्जांपल आपने थ्री डेज अप्रूवल के लिए वीज़ा अप्लाई किया है, तो इनके थ्री डेज अप्रूवल का प्राइस था समवेयर अराउंड टेन थाउजेंड एंड इनके six to seven days approval का प्राइस था, मेरे केस में जो मैंने अप्लाई किया था वो मैंने पे किया था seven thousand nine hundred and fifty rupees. तो मेरी केस में मैंने सिक्स डेज वाला अप्लाई किया था। आप भी थ्री डेज वाला या अर्जेंट वीज़ा सिंगल डे वाला अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो प्राइस उसके हिसाब से भी चेंज होता है। तो एक चीज़ हाँ, इन्होंने मुझे बताया था कि पब्लिक हॉलीडेज या फिर वीकेंड्स में अगर आपने अप्लाई कर दिया, फॉर एग्जांपल फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपने UAE के वीज़ा के लिए अप्लाई किया है ऑन थर्सडे, ठीक है, थर्सडे को एग्जांपल लेते हैं। तो अगर आप UAE के वीज़ा के लिए इनके थ्रू अप्लाई करते हैं थर्सडे, तो और आपने थ्री डेज अप्रूवल वाले वीज़ा को चुना है, तो थर्सडे के बाद वाला दिन है फ्राइडे, फ्राइडे के बाद आता है सैटरडे जो कि वीकेंड है, एंड संडे जो कि वीकेंड है UAE में, ठीक है। तो आपका जो वीज़ा अप्रूव होगा वो थर्सडे से अगर हम काउंट करना चालू करें जिस दिन आपने अप्लाई किया है, तो उसके बाद फ्राइडे फर्स्ट डे, और जो आपका सेकेंड डे होगा वो होगा मंडे, देन होगा ट्यूसडे, यानी आपका वीज़ा जो है वो ट्यूसडे या वेडनेसडे तक आ जाएगा, ठीक है। और पब्लिक हॉलीडेज की बात करें तो फॉर एग्जांपल न्यू ईयर, ठीक है, जो वर्ल्ड वाइड सेलिब्रेट होता है, और UAE में न्यू ईयर के टाइम बहुत ज़्यादा टूरिस्ट आते हैं, लाइक एक दिन में मान लो कम से कम एक लाख से डेढ़ लाख वीज़ा का एप्लीकेशन आ गया, तो उस टाइम पर प्रोसेसिंग थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेती है। तो इसलिए मैं ये सारी चीज़ें आपको पहले ही बता दे रहा हूँ। एंड uh, हाँ, तो मेरे रेफरेंस के थ्रू भी आप जा सकते हो और ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू, एंड uh, बहुत ही जेन्युइन है, मैंने भी अपना वीज़ा वहीं से बनवाया। और uh, और कुछ बताना है? हाँ, UAE एक बहुत ही मतलब रईस कंट्री है, तो जो खाने के रेट्स हैं एंड जो रेस्टोरेंट्स के रेट्स हैं वो बहुत ज़्यादा हाई है, ठीक है। तो भाई मतलब जगह जगह पे डिपेंड करता है। अ, देखा जाए तो खाना India के अलावा मोस्टली हर जगह फॉरेन में महंगा ही है, ठीक है। तो लास्ट ईयर दैट इज़ 2023 में मैं 16 कंट्रीज जा चुका हूँ एंड सिर्फ सिंगल ईयर में। एंड अगर आपको मेरे साथ you know personally connect करना है तो आप मुझे Instagram में फॉलो रिक्वेस्ट भेज सकते हैं। मैं अपनी Instagram आईडी भी डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, तो वहाँ से आप मुझे Instagram में फॉलो रिक्वेस्ट भेज सकते हैं, मैं एक्सेप्ट कर लूँगा। और कुछ बताना है?
हाँ, मैं एक और वीडियो बनाऊंगा UAE ट्रांजिट वीज़ा के रिलेटेड, इनकेस अगर आपको ट्रांजिट वीज़ा चाहिए तो उसके बारे में मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। एक दो चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो ये है कि मोस्टली अगर आप UAE का ट्रिप नहीं भी प्लान कर रहे हो और अगर आप यूरोप जाना चाह रहे हैं India से, ठीक है, तो इंडियन पासपोर्ट की रैंकिंग आपको पता है, ग्लोबल रैंकिंग इस बार एट्टीएथ है। तो इंडियन पासपोर्ट में आपको बहुत सी कंट्रीज फ्री नहीं मिल पाती। फॉर एग्जांपल यूरोप की कंट्रीज है तो वहाँ पर आपको शेंजन वीज़ा चाहिए रहता है, एंड अमेरिका के लिए यूएस टूरिस्ट वीज़ा चाहिए रहता है, ठीक है। तो इवन सिंगापुर के लिए और जापान के लिए आपको अपना पासपोर्ट एम्बेसी को भेजना पड़ेगा, तब जाके वो आपको स्टिकर वीज़ा अप्रूव करेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं, क्योंकि हमारे इंडियन पासपोर्ट में उतनी पावर है नहीं। तो अगर आप you know UAE को ट्रांजिट पे रख के किसी फॉरेन कंट्री जाते हैं, जो कि फॉर एग्जांपल स्पेन जा रहे हैं आप, तो अगर आपने टिकट्स बुक करा रखी है, ठीक है, अगर आपने टिकट्स बुक करा रही है करा रखी है और आप फॉर एग्जांपल Etihad एयरवेज के थ्रू, ठीक है, या फिर एमिरेट्स के थ्रू अगर वीज़ा अप्लाई करने जा रहे हैं तो आपको वो एयरलाइन के टिकट्स मांगेंगे, ठीक है, एयरलाइन की टिकट्स वो मांगेंगे और अगर आप वीज़ा अप्लाई कर देते हैं वहां से, ठीक है, प्राइस डेफिनेटली वो थोड़ी महंगी रहेगी। और एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, वो प्राइस महंगी तो रहेगी, आपको फ्लाइट टिकट्स भी दिखानी पड़ेगी और उनका कोई रिस्पॉन्स रेट नहीं है। मतलब एक बार आपने अप्लाई कर दिया, ठीक है, उसके बाद वो वीज़ा मान लो थ्री डेज अप्रूवल है, छः दिन हो गए, ठीक है, आप परेशान हो जाओगे ईमेल भेज भेज के, कोई रिस्पॉन्स रेट नहीं है उनका, ठीक है, तो आप ईमेल भेजते रहोगे। फिर मेरे मेरे साथ ऐसी हुआ था इनिशियली, मैंने अपना नाम डाला था सागर साहू, ठीक है, तो उस पर क्या है गिवन नेम में डालना पड़ता है आपका नाम, उसके बाद अपने पापा का नाम, और ये कहीं मेंशन नहीं है कि given name is equal to your name plus your father name, ठीक है, मदर्स नेम वो अलग से पूछ रहे थे, लेकिन जो आपका जो नाम है इनिशियली, जो मतलब आप वीजा के लिए जब अप्लाई कर रहे हो तो गिवन नेम में आपको अपना नाम साथ ही साथ अपने पापा का फुल नेम डालना पड़ेगा। तो मैंने सिर्फ अपना नाम डाला था, उसके कारण उन्होंने मेरे वीज़ा को होल्ड पे रख दिया था। मैंने उनको इतने ईमेल भेजे, इतने ईमेल भेजे, इतने ईमेल भेजे, तो छः से सात दिन बाद उन्होंने बताया कि आपने सिर्फ अपना नाम डाल दिया था इसलिए हमने वीज़ा आपका होल्ड पे रख दिया था। तो मैं बोला भाई वीज़ा अप्लाई करते टाइम तो आपने ये नहीं बताया कि given name is equal to your name plus your father's name. तो भाई एक सौ दो चीज़ें वो वीज़ा होल्ड पे रख लेते हैं बिना किसी रीज़न के लिए। फ्लाइट टिकट्स भी बुक कर रखी थी मैंने, मेरा सिर्फ एक से दो दिन बचा हुआ था लास्ट का, अगर वो वीज़ा नहीं आता तो मेरा जो प्री प्लान ट्रिप था जो यूरोप का, ठीक है, वो प्री प्लान ट्रिप मेरा सोच लो कितना स्टेक पे था, मतलब दो लाख रुपए कम से कम मेरा स्टेक पे था। मतलब वो वीजा नहीं मिलता तो सोच लो दो लाख पूरा, और मैंने फ्लेक्सी टिकट नहीं कराया हुआ था, दो लाख पूरा का पूरा पानी में डूबता। तो उस टाइम मैं इन्हीं ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू फास्ट फॉरवर्ड में अपना वीजा निकलवाया था।
ठीक है। उसके बाद से मैं भाई जब भी UAE का वीज़ा मुझे चाहिए मैं इसी organisation के थ्रू जाता हूँ, तो बहुत ही जेन्युइन है एंड आप मेरे पे ट्रस्ट करके जा सकते हैं। मैंने अपना Instagram आईडी भी नीचे दे रखा है, ठीक है। एंड हाँ, अगर UAE के बाद आपको ओमान जाना हो तो मैंने अपने प्रीवियस वीडियो जो कि मेरा मैं अब डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा ओमान का वीज़ा, ठीक है। तो ओमान का वीज़ा मैं अब खुद भी बनाने लग गया हूँ, ठीक है। तो आप ओमान के वीज़ा के लिए मेरे को अप्रोच कर सकते हैं और मैं आपको ओमान का वीज़ा ग्रांट कर दूंगा। अगर UAE के बाद आप ओमान प्लान करेंगे जो कि बॉर्डर शेयरिंग नेशन है, मतलब UAE के साथ बॉर्डर शेयर करता है, जस्ट उसके you know ये UAE जहाँ मतलब UAE से ओमान बसेस भी चलती है, मान लो अगर आपको फ्लाइट से नहीं जाना तो, तो बॉर्डर क्रॉसिंग भी कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे, थैंक्स।